नमस्कार, Sr.kitching में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चाइनीज़ मशरूम, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और शायद ही किसी ने बनाया होगा। आप एक बार बनाइएगा और ट्राई करिएगा खाने के लिए। तो चलिए आज बनाते हैं हम चाइनीज़ मशरूम। है लगने वाली सामग्री: दो बड़े आलू, दो चम्मच शेजवान की चटनी, आरा रोड, शिमला मिर्च, लहस लहसुन और हरी मिर्ची और हरा प्याज और नमक और गार्निश के लिए हरी धनिया। तो चलिए बनाते हैं हम। अब हम एक बाउल तो एक हम बाउल लेंगे, इसमें डालेंगे हम ये आलू जो हमने अच्छे से फोड़ रखा है। इसको हम इसको अच्छे से इसको अच्छे से आलू को फोड़ेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी एक भी गांठ ना रहे। देखिए, इसमें डालेंगे हम हल्का सा नमक। नमक इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हम बाकी जब सामान बनाएंगे उसमें डालेंगे, बस थोड़ा सा फ्लेवर आने के लिए डालेंगे। इसको अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे आरा रोड। आरा रोड हम डालते समय थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि ये इसमें अच्छे से मिल जाए और गीला ना हो। सिर्फ जैसे आटे का डोज लगाते हैं वैसे ही इसको लगाना है। तो देखिए, बाकी बच बचा हुआ भी आटा हम इसमें डाल देंगे। सारा आटा लग जाएगा इसमें दोनों आलू दो आलूओं में जितना हमने लिया था। तो ये देखिए, हमारा अच्छे से आटा लग गया है। अब हम थोड़ा सा इस पे ऑयल डालेंगे हाथ पे। ये देखिए कितना स्मूथ आटा लग गया है।
ये देखिए, जैसा लगना चाहिए वैसा लग गया ये। हम इसको दस मिनट सेट होने के लिए रख देंगे, फिर इसका बनाएंगे। तो दस मिनट हमारा आटा सेट हो गया है। अब इसका हम बनाएंगे Mushroom. अब हम इसको Mushroom का शेप देंगे। थोड़ा सा डालेंगे हाथों पे ऑयल। इस अब इसको छोटे छोटे, इतने छोटे छोटे लोहिया से काट के गोल गोल सा बना लेंगे इसको। सारे आटे का हम ऐसे ही बनाएंगे। ये दो आलू में और आधा कप आरा रोड में हमारा दस से बारह बॉल बनके तैयार है। अब इसको हम हम इसको Mushroom का शेप देंगे और फिर इसको स्टीम करेंगे। तो चलिए बनाते हैं इसको। उसमें एक बोतल लेंगे, ऐसा कोई सा भी आप ले सकते हैं ऐसा बोतल जिसका शेप ऐसा हो मुंह का, और इसको हम इस पर रख के थोड़ा सा पुश करेंगे बस हल्के हाथों से, और ऐसे देखिए हम ऐसे ही सारे Mushroom का शेप दे के बना लेंगे। देखिए बनाना बहुत आसान है। और इसको हल्का सा ऐसे दबाइए गोल गोल हाथों से, हल्के हाथों से ही करिएगा, ज़्यादा टाइट मत करिएगा, नहीं तो ये शेप बनेगा नहीं। अब ऐसे आराम से आप इसको ऐसे देखिए, ये देखिए ऐसे ही हम हम सारे Mushroom बना लेंगे। ये सारा हमारा बनके Mushroom तैयार हो गया है। अब हम इसको स्टीम करेंगे। स्टीमर में या पतीली में, कुछ किसी चीज़ में भी रख के आप उसको स्टीम ही देना है, पानी में नहीं डालना है, स्टीम करना है। अब चलिए हम इसको स्टीम करते हैं। ये सारे Mushroom हमारे स्टीम होके तैयार हो गए हैं। ये देखिए ऐसे। अब हम एक प्लेट लेंगे, इनको सारों को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो देखिए ये सारे Mushroom हमारे बनके तैयार हैं। अब हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। वैसे तो आपने बहुत सारे अलग अलग तरीके से चाइनीज़ खाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर खाइएगा।
तो चलिए इसकी ग्रेवी बनाते हैं अब। तो देखिए हमारा फ्राई पैन गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो अब हमारा तेल गर्म हो चुका है, उसमें डालेंगे दो हरी मिर्ची जो ले रखी थी हमने और अदरक। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो हरी मिर्ची और लहसुन ले रखा था, इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे इसको, गैस को। ब्राउन हो जाने पे अब इसमें डालेंगे हम, इसको हम अच्छे से ब्राउन करेंगे। जब ब्राउन हो जाएगा तब डालेंगे हम इसमें शेजवान की चटनी जो हमने लिया था दो चम्मच। आप चाहे तो शेजवान की चटनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती हैं, क्योंकि इसमें तीखापन होता है जैसी जिसकी शेजवान की चटनी होती है। और डालेंगे हम दो से तीन चम्मच टमाटर केचप जो मीठे को बैलेंस करेगा। फिर हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च कटा हुआ। आप चाहे तो इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था इस टाइम इसलिए नहीं डाला मैंने। अब इसमें डालेंगे हल्का सा हम पानी, ग्लास से मानिए तो आधा ग्लास। इसको अच्छे से पकने दीजिए। डालेंगे नमक, क्योंकि हमने पानी डाला है तो हल्का सा नमक पड़ेगा इसमें। अब इसे अच्छे से पकाएंगे। थोड़ा सा हमें गाढ़ा बनाना है, हल्का सा और गाढ़ा बनाएंगे इसको हम। वैसे तो ये गाढ़ा है लेकिन थोड़ा सा हल्का सा और गाढ़ा बनाएंगे। उसके डाल इसके लिए हाफ स्पून हम आरा रोड को पानी में घोल के, नॉर्मल टेम्परेचर के पानी में ही घोलेंगे इसको अच्छे से। तो एक हाथ से चलाते हुए और इसको डाल देंगे। अब इसको अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि इसमें गांठें ना पड़े और अच्छे से ये पक जाए। देखिए गाढ़ा हो गया है, जैसा हमको चाहिए वैसा इसका टेक्सचर हो गया है।
ये देखिए सारे Mushroom एक एक करके डाल देंगे। इसको हम अच्छे से मिला देंगे। देखिए कितना अच्छे से हो गया ये, इस पर कोटिंग। थोड़ा सा हम इसको बस एक भाप लगने तक का इसको हम वेट करेंगे। तो गैस एक ही बार इसको भाप लगाना है, ज़्यादा देर के लिए नहीं स्टीम करना है क्योंकि ऑलरेडी स्टीम हो चुका था ये। तो बस ये बन गया है। अब इसे हम डालेंगे जो हमने प्याज काटा था उसको इसमें डाल के हम मिला देंगे और थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि ये प्याज इसमें ये इसमें सॉफ्ट हो जाए। अब थोड़ा सा भाप में थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं इसको। बस गैस हमने बंद कर दिया है, इसको ढकेंगे हम। तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है इसका जो हमने प्याज डाला था। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल, देखिए हमने इसके बर्तन में निकाल लिया। इसमें थोड़ा सा हम धनिया डाल के गार्निश कर देंगे इसकी। और खाइए और एंजॉय कीजिए और खा के बताइएगा कैसा बना था। एक बार ज़रूर बनाइएगा इसको।
ये हमारा चाइनीज़ Mushroom बनके तैयार है। और खाइएगा और बताइएगा कैसा बना है। और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। तो अगले रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।